हेलो माँ की लाडलो और पापा की परियों, मैं हूं आमिर, ये है cinema ki. Okay, so here's the thing, even though Bhediya में हमें कोई इतना रियलिस्टिक भेड़िया नहीं देखने को मिलता, still in all its aspects it is better than Adipurush, far better. अब कई लोग ये कह रहे हैं कि adipurush को भेड़िया से क्यों कंपेयर कर रहे हो, it's unfair. कहाँ adipurush और कहाँ bhediya, and that exactly is the point. कहाँ adipurush और कहाँ भेड़िया। सो उसके लिए मैं ये कहना चाहूंगा कि Adipurush is a train wreck, it's already a disaster and it doesn't matter कि आप इसे हॉल में देखें या फिर अपने मोबाइल में। लोगों को एक स्केल ऑफ कंपैरिजन मिल गया है and it's going to stay. भाई तेरे को पता भी है उस फिल्म का वीएफएक्स कितना बुरा था, अपने adipurush से ज्यादा बेकार था क्या? नाउ जैसा कि अभी तक सभी लोगों को पता है कि इसके चक्कर में ravan कितने दिनों तक ट्रेंडिंग में था, ये ऑनलाइन दुनिया भी ना। और भाई लाख बुराई थी ravan में, लेकिन उसका वीएफएक्स ना adipurush से 10 गुना ज्यादा बेटर था। एंड कुदरत का करिश्मा तो देखिए कबीर चाचा की ये फिल्म आई भी adipurush से ऑलमोस्ट 10 साल पहले थी, उससे भी ज्यादा। एंड adipurush से 5 गुना कम बजट में बनी थी, अराउंड 100 to 150 crore, जो उस टाइम के लिए काफी महंगा था और वो वन ऑफ the महंगी फिल्मों में से एक थी तब। खैर फिलहाल अपन भेड़िए पे ही रहते हैं, उसी की बात करते हैं। तो भेड़िया प्रोड्यूसर दिनेश विजान की हॉरर कॉमेडी यूनिवर्स की तीसरी फिल्म है, वेयर एज डायरेक्टर अमर कौशिक की भी ये तीसरी फिल्म है with Dinesh Vijan. His debut film was Stree and his second film with him was Bala, and they have teamed up to give us something जो हमने पहले देखा सुना सब है, लेकिन इसमें जो अंदाज है वो हमें स्त्री movie का फील कराता है। हालांकि रूही में एग्जैक्टली वो काम नहीं आया था, लेकिन यहाँ ट्रेलर से चीजें इनकी फेवर में काम करते हुए नजर आ रही हैं। इन्होंने जो बनाया है इसमें वो ट्रूथफुल थे, ये हमें नजर आता है। मॉडर्न ऑडियंसेस से रिलेट कराने के चक्कर में इन्होंने ये सालों पुराने यूरोपियन फोकलोर की मां बहन नहीं की है, बल्कि उसे काफी इंडियन फील दिया है। Opposite of what creators of Adipurush have done, उन्होंने उसे इतना फ्यूचरिस्टिक बना दिया है कि वो कोई एआर गेम का फील ज्यादा देती है। भेड़िया के creators have got the backdrop, the ambience of the story right. By the way, backdrop से याद आया कि यहाँ पे apart from the subject and जरूरत मुताबिक वीएफएक्स, सारे बैकग्राउंड असली है और बॉडी भी, जिसके चलते हमें डिस्ट्रैक्शंस कम दिखाई देते हैं। Then there is genre. ये फिल्म एक हॉरर कॉमेडी जॉनर की है, मतलब कि हंसने हंसाने के लिए, तो लोग इसे हल्के में ले सकते हैं। थोड़ी सी फटे फिर वो हंस हंस के अपना गला फाड़े, इस इंटेंट से इस फिल्म को बनाया गया है, which means कि it is not meant to be taken seriously. And ये बुरा से बुरा भी होगा तो लोग क्या करेंगे, हंसेंगे नहीं, एंड नहीं हंसने वाले बात पे वो हंसेंगे। <laughs> किसी का सेंटीमेंट हर्ट होने का कोई झमेला नहीं। हाँ, इच्छाधारी भेड़िया के घर वालों को बुरा लग जाए तो अलग बात है। तो यहाँ पे अगर हमारा भेड़िया थोड़ा थ्रीडिश और कार्टूनिश लगता भी है तो काम चल जाएगा, unless and until it serves the purpose well, which it already does quite well in my opinion. Then comes the budget. जब लोगों को पता चलेगा कि adipurush का बजट, जो कि by the way one of the most expensive Indian films ever made है, भेड़िया से ऑलमोस्ट 10 गुना ज्यादा है, बोले तो वहां के सारे एक्टर्स के फीस को मिला दे तो भेड़िया आपको बनकर तैयार मिलता है। तो लोग इसे ऐसे माफ कर देंगे जैसे हम छोटे बच्चों को दूध भात समझ कर कर देते हैं। <laughs> ठीक है, जा जा। और जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि this whole film is shot not in front of a blue screen but in real environment. Arunachal की असली वादियों में इस फिल्म को शूट किया गया है, जहां पे अमेजिंग बात यह है कि इसके 70% ऑडियंसेस भी अरुणाचल प्रदेश से थे, including one of the lead actors. In fact the theme song of the film is also written and sung by the local rapper K4 Khiku. अब खीकू मैं सही बोल रहा हूं कि नहीं वो प्लीज आप देख लेना। This film is nowhere near a game changer, और इस फिल्म के हिट होने से कोई ऐसा नहीं हो जाएगा कि साल का सबसे बड़ा हिट बन जाए या कुछ बन जाए, बट हाँ, अंत भला तो सब भला हो सकता है। बाकी इस यूनिवर्स की फोर्थ फिल्म जो होने वाली है मंझा, वो सूत्रों की माने तो स्त्री का प्रीक्वल होगा and most probably Dinesh Vijan और अमर कौशिक की नेक्स्ट प्रोजेक्ट जो साथ में होगी वो यही होगी। एक और सिमिलैरिटी जो adipurush और भेड़िया में है वो है Kriti Sanon and I am so glad कि वहां का तो पता नहीं but I love her here. मतलब मैं पहचान नहीं पाया था ट्रेलर जब देख रहा था, तो टाइटल में नाम देखा तो पहचाना। She is looking very pretty, different लग रही है, बहुत अच्छी लग रही है। परफॉर्मेंस वाइज उतना नहीं दिखता बट जितना दिखता है it's very well done. लौंडे पिघल गए उनको देखकर। एंड रही बात adipurush की, तो उनका जो भी प्लान वलान था कि टीजर रिलीज होने से ये हो जाएगा वो हो जाएगा, वो सब बैकफायर कर गया है। उनके ऊपर केस हो गए हैं, क्रिएटर्स के ऊपर भी एंड एक्टर्स के ऊपर भी। सो वो अलग झमेले से जूझ रहे हैं बेचारे। एंड मोस्ट प्रोबेबली दिवाली में इस फिल्म का ट्रेलर आएगा एंड I just hope कि भले ही टाइम उन्होंने सही चुना है, इस ट्रेलर को इस तरह से कट करें कि ज़्यादा VFX element ना दिखे, नहीं तो फिर होगा क्या कि दिवाली में इनका दिवालिया निकल जाएगा। बाकी आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं एंड अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी शेयर करें, या अगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से आप सहमत नहीं है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। And don't forget to subscribe. I will see you in the next one. तब तक के लिए टाटा।